नमस्कार। क्या आपको पता है कि कुछ लोग आपसे नफरत क्यों करते हैं? कुछ न कुछ हर इंसान के जीवन में कुछ न कुछ ऐसे लोग होते हैं जो उनसे नफरत करते रहते हैं। या तो उनके समाज के लोग होंगे, या इनके परिवार के लोग होंगे, या उनके दोस्त होंगे। कुछ न कुछ ऐसे लोग जरूर होंगे जो हर इंसान से नफरत करते रहते हैं। अगर आपसे भी कुछ लोग नफरत करते हैं ना, तो मेरे हिसाब से ये दो कारण होंगे जो लोग आपसे नफरत करते होंगे ना, उनके ये दो कारण जरूर होंगे। पहला, या तो आप में कुछ ऐसा है जो उनको पसंद नहीं। अब आप में ऐसा क्या हो सकता है जो उनको पसंद नहीं हो? सकता है आपकी कुछ बैड हैबिट्स हो। अब बैड हैबिट्स में क्या हो सकता है? आप धूम्रपान करते हो, स्मोकिंग करते हो, आप टाइम वेस्ट करते होंगे, आप किसी की चुगली करते होंगे, या हो सकता है आप किसी की आलोचना करते होंगे। कुछ न कुछ तो ऐसा रीजन होगा जो लोग आपको पसंद नहीं करते होंगे। उस रीजन से लोग आपको नफरत करते होंगे। कुछ न कुछ ऐसी बैड हैबिट्स आपके अंदर होगी। अगर लोग आपसे नफरत करते हैं, लोग आपको नहीं चाहते हैं, तो ये जरूर सोचना मन में एक बार कि यार किस रीजन से, क्या कारण से लोग मुझे नहीं चाहते हैं, आखिर क्या कारण है, मेरे में तो कोई कमी नहीं है। अगर आप अपने आप को पूरा एग्जामाइन कर लेते हो ना, और आपको ऐसा कोई कारण फाइंड नजर नहीं आता है, तो आप अपने रास्ते पर चलते रहिए। हो सकता है कोई दूसरा कारण हो जिससे वो आपसे नफरत करते हो। लेकिन हाँ, एक बात जरूर ध्यान रखना कि अपने अंदर अगर कोई बैड हैबिट्स हैं तो उसको रिमूव कर लेना, उसको दूर कर लेना। अदरवाइज आप सोचते रहेंगे कि यार लोग तो ऐसे ही मेरे से जलते हैं, ऐसे ही मेरे नफ-, ऐसे ही मेरे से नफरत करते हैं। नहीं नहीं, ऐसे नहीं। हो सकता है कुछ लोग आपसे ऐसे ही नफरत करते हों, लेकिन जब ज़्यादा लोग आपसे कुछ ऐसी आपकी आदत के वजह से नफरत करें ना, तो उस आदत को आप रिमूव कर लेना, उसको अपने पास में मत रखना। सेकंड, या आप में कुछ ऐसा है जो उनमें नहीं है। कुछ लोगों की आदत होती है, वो ऐसे लोगों से जलते रहते हैं। मान लो आप में कुछ अच्छी आदतें हैं, मान लो आप जीवन में सक्सेस हो गए, पता ये बात तो नॉर्मल है, हर कोई इंसान जब सक्सेस हो जाता है ना, तो समाज में, परिवार में, यार दोस्ती में कुछ न कुछ लोग तो ऐसे होते ही हैं जो जलते रहते हैं। और वो पता है आपको वो लोग कैसे होते हैं? वो लोग बाहर नहीं आते, अपनी मन की कुंठा बाहर नहीं निकालते। उनको पता है बाहर निकालेंगे तो लोग क्या कहेंगे, अरे यार इतना बड़ा आदमी, उसके बारे में ऐसे बोलूँगा तो लोग क्या कहेंगे। लेकिन ऐसे लोग क्या करते हैं, अपनी मन की कुंठा ऐसे आदमी के सामने निकालते हैं ना, जब वो भी आपसे जलता हो, आपकी तरक्की देख के जलता हो। क्यों जलता है? क्यों? क्योंकि वो तरक्की उनके पास में नहीं है, इसीलिए तो आपसे जलता है। और या आप पे कोई अच्छी हैबिट्स हैं, आप अच्छे वक्ता हैं, आप अच्छे प्रोफेशन में है, किसी अच्छे प्रोफेशन में है, आप उनसे कहीं बढ़कर हैं, तो ऑब्वियसली वो आपसे जलेंगे ही, वो आपसे नफरत करेंगे ही। वो आपके सामने तो अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें करेंगे, आपको जी हुजूरी करेंगे, आपके मान सम्मान में कोई कमी नहीं रखेंगे, लेकिन आपके जाते ही आपके पीठ पीछे आपकी बुराई करने लग जाएंगे। तो ऐसे लोगों को आप इग्नोर करें। ऐसे लोग तो जीवन में हजारों मिल जाएंगे आपको। जब आप सफलता की राह पर चढ़ोगे, सफलता की सीढ़ियां चढ़ते जाओगे, टॉप पर पहुंचोगे ना, तो ऐसे लोग खूब मिल जाएंगे। आपके सामने आपकी तारीफ करेंगे, आपके पीठ के पीछे आपकी चुगली करेंगे। तो ऐसे लोगों को आप इग्नोर करना सीखिए। ऐसे लोग आपकी ज़िंदगी में आते रहेंगे और जाते रहेंगे, हमेशा ऐसे लोगों को इग्नोर करते रहे। इसलिए जीवन में हमेशा ये दो बातें याद रखिए, अगर लोग आपसे नफरत करते हैं ना, तो सिर्फ दो कारण हो सकते हैं, इसके अलावा कोई कारण नहीं। या तो आप में कुछ ऐसी चीज़ है जो उनको पसंद नहीं है, या आप में कुछ ऐसी एबिलिटी है, कुछ ऐसे गट्स हैं जो उनके पास नहीं है, इसीलिए वो आपको देख देख के जलते रहते हैं। इसीलिए हमेशा जीवन में ध्यान रखें इन दो बातों को। अगर लोग आपसे जल रहे हैं तो ये दो बातें नोट कर लेना।